पैट जाए उदर भी बैठ जाए पंडित रहूं आने वाले, हां बैठ जाए मैं। बैठिये बंदितेरु आगे बंदितेरु रस माता की जै बंदितेरु आगे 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 बहनों भाईयों और साथियों, आप लोग जो ये भारत माता की जै के नारे लगा रहे हैं ये अच्छी बात है पर आप ये भी जानते हैं कि इन नारों का मतलब क्या है, कौन है भारत माता किसकी जीत चाहते हैं आप सब, बताईए मैं भी जानना चाहता हूँ अच्छा तुम बताओ कौन है भारत माता बोलो बोलो अच्छा तुम बताओ कौन है भारत माता आप लोगों को कम से कम इतना तो जानना ही चाहिए, किस की जाए, क्या है भारत माता, कभी देखा है आपने, पंडी जी, भारत माता मतलब, मतलब ये, ये धर्ती हमारी माता है, सिर्फ ये धर्ती, या इस गाउं की धर्ती, या इस सूबे, इस इलाके की धर्ती, या सारा हिंदुस्तान, सारे हिंदुस्तान की धर्ती, सिर्फ धर्ती और कुछ नहीं, हिंदुस्तान की ये इतनी नदियां, पहाड, ये सब नहीं, सबी हैं पंडी जी ये नदियां ये पहार जंगल और हमारे ये खेत जो हमें अनाज देते हैं इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा क्या इसके अलावा भी कुछ ऐसा है जो इन सबसे अहम है वो क्या आप बता ही पड़े जी भारत माता तु ये सब है ही नदियां पहार खेत पेर घने जंगल समंदर आसमान पर मेरे या तुम्हारे बिना ये सब बेमतलब है सबसे अहम है भारत की सरजमीन पर फैली आवाम भारत के लोग दरसल अपने करोड़ों बेटे बेटियों से ही भारत मा की पहचान है इसलिए उसकी जीत होगी आप सभी की जीत से यानि कि देखा जाये तो आप सभी अपने आप में भारत माता है भारत माता की जाये भारत माता की जाये भारत माता की जाये 1930 के आसपास जब भी जेल से बाहर रहा खासतोर से सन 36-37 के चुनावी दोरों के वक्त मैं भारत के तमाम सूबों के गाउं और शहर गुमा ये यात्रा खुद मेरे लिए एक खूज थी ऐसा लगता था हिंदुस्तान के लोग हिंदुस्तान की धर्ती अपने पूरे फैलाओ के साथ मेरे सामने है हिंदुस्तान के बदलते रंग रूप मुझ पर च्छाने से लगे इसका विस्तार या अलग-अलग रंग तो पकर में आ जाते पर इन सबसे अच्छूती इसकी आत्मा को समझना मुश्किल था हाना कि अपने अत्राफ उसे महसूस जरूर कर रहा था जितना ही भारत को देखा उतना ही ये एहसास बढ़ा कि मेरे या किसी के लिए भी उस कलपना को बूझना जो ये भूमी अपने में छिपाए है बहुत कथिन है कभी तो भारत मुझे एक ऐसे शिला लेक सा लगता जिस पर मुख्तलिफ ख्वाब और ख्याल की तहें एक पर एक जमी हुई हों फिर भी किसी बाद की लिखी तह ने पहले से लिखी भारत को न तो मुकंबिल तोर से मिटाया नहीं छिपाया चाहे इनका गुमान भी न हो फिर भी दिमाग के चेतन अचेतन हिस्सों में मौझूद सब रहता है और इन ही सबने मिलकर भारत के पेचीदा और भेद भरे वजूद को शक्र दी है हिंदुस्तान एक नक्षे और जोग्राफिये को छोड़ कर क्या है माजी में क्या पहचान थी इसकी उस समय क्या था जिसने इसे इतनी शक्ती दी क्यों ये शक्ती खोसी गई क्या अब भी कुछ बाकी है आज भी वो रह गया है जिसे हम जानदार और एहम कह सकें तारीख में उन पुरानी और स्थित तहजीबों के जवाल या अचानक खात्मे की कई मिसाले हैं जिनकी जगह फिर नई और जानदार तहजीबों ने ली क्या वो एक मारमिक शक्ती है एक अंदरूनी कुवत जो किसी तहजीब या कौम को जिन्दा रखती है जिसके बिना हर कोशिश बेकार सी लगती है जैसे एक बुढ़ा जवान होने का स्वांग भर रहा हो सिंदू घाटी सब्यता भी अपने आप में एक भारतिय सब्यता थी जो मौझूदा हिंदूस्तानी तहजीब का आधार बनी कितनी हैरत की बात है कि कोई भी तहजीब इस तरह पांच-छे हजार साल तक काइम रहे वो भी किसी गतिहीन अर्थ में नहीं क्योंकि भारत में विकास और बदलाव शुरू से आते रहे इरान, मिस्र, युनान, चीन, अरब, मध्य एशिया और भूमध्य सागर के लोगों से भारत का संपर्क रहा भारत की सब्यता का बहाव इनसे प्रभावित हुआ उसने इन्हें प्रभावित भी किया मगर उसकी अपनी तहजीब की अलग ही पहचान रही क्या है इस पहचान का राज कहां से आई हम में इतनी सकत ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम्ना सित्र जोनो व्योमा परोयत किमा वरीवह कुह कत्य शरमन्नम्भा किमा सित्गहनं गभीरं नम्रुत्य रादे दम्रुतंद तरही नराद्या अनादे प्रकेता स्रिश्टी से पहले सत नहीं था आसत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहां किसने ठका था उस पल तो अगम अतल जल भी कहां था नहीं थी मृत्यू थी अमर्ता भी नहीं ननी था दिन रात भी नहीं हवा भी नहीं सास थी स्वय वेव फिर भी नहीं था कोई कुछ भी परमतत्व से अलग या परे भी परमन में पीच पहला जो उगा काम बन कर भह जगा कभीयों क्यानियों ने जाना असत और सत का निकट संबंद पहचाना हैले संबत के किरन ठाग तिर छे परमतत्व उस पल उपर या नीचे वह था पटा हुआ पुरुष और स्त्री बना हुआ उपर दाता वही मोकता नीचे वसुदा स्वदा हो क्या स्रिष्टी ये बनी कैसे किस से आई है कहां से कोई क्या जानता है बता सकता है देवताओं को नहीं व्यार वे आए सुजन के बार स्रिष्टी को प्रचा है जिसने उसको जाना किसने स्रिष्टी काम है करता करता है वह अकरता उजे आगाश में रहता सदा अत्रक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता मैं हिमाले में बहुत घुमा जो हमारे पुरान और दंकताओं से जुड़ा हुआ है जिसने हमारे साहित हमारे बिचार पर इतना गहरा असर डाला है बिचार परवतों से मैदानों में बहने वाली नदियों ने भी मुझे लुभाया और हमारी तारीख के अंगिनक युगों की याद ताजा कराई सिंधू जिससे हमारे देश का नाम हिंदूस्तान पढ़ा और जिसे पार कर हजारों बरसों से जातियां फिर्कें काफिले और फौजें यहां आती रहीं भर्मपुत्र जो तारीख की मूल धारा से कटा हुआ रहकर भी किस्ष्य कहानियों में हमेशाज जिन्दा रहा है यह उत्तर पूरब के पहारों में गहरी दरारें बनाता हुआ दं-दनाता हुआ भारत में दाखिल होता है और फिर शांती से पहाड़ियों जंगल भरे मैदानों में बहता है यमुना जिसके साथ रास, नित्य और खेल की लीलाएं जुड़ी हुई है और गंगा भारत की अपनी नभी जिसने अपनी खूबसूरत भारा में हिंदुस्तान का दिल मोह लिया है जो आदिकार से नजाने कितने करूनों लोगों को अपने तट की और खीचती रही है दरसल गंगा की कहानी स्रोच से साधर संगम तक हिंदुस्तान की सभ्यता और संस्कृती की कहानी है आदिकार से वर्तमान तक उन सामराज्यों के उत्थान और पतन की विशाल शहर बसने और उजड़ने की इंसान के साहसे कारनामों और उस दिमागी खोज की जिसने भारत के विद्वानों को उकसाया आश और इश्रत त्याग और सन्यास उतार और चरहाओ विकास और बिनाश की जिन्दगी और मौत की कहानी झाल झाल इन तमाम यात्राओं ने पढ़ी हुई तारीख को उजागर करके बीते हुए कल को समझने में मेरी मदद की अब तक जो महस दिमागी जानकारी थी उसमें एहसास का पहलू पनपा और जहन में बन रही हिंदुस्तान की तस्वीर में असलियत के रंग खुलने लगे झाल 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 किया थक प्तू जाओ जाओ पत्सक्राइब थे जाओ जी के ज़ Σन सके जगा जाने नेडित Asakah सक छाओ के जाओै। प्रिर्णानन नामुनन निर्णान निर्णान निर्णार निर्णान निर्णार निर्णान निर्णार वेश्ष्वकादू अले नहार विश्वर का तू आला नहार बाजाता तो है बाराउं बारा बाजाता तो है बाराउं बारा आशारान शारान करता हूं नामुनित जगल संसार निराउं जगल संसार निराउं जगल संसार तुमाही नाता ताया दाम तुमाही नाता दया दामा जानकी आसे बुरना कामा आंता काला आवाता कामा आंता काला आवाता कामा काडो बाँधान दुका बाँधान मन राँधान जगा आधार निराँधान निराकार दो भाँधान जगार पाला आवदान जगर दे लिराकार झाल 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 झा अपने पुर्खों की धर्ती पर जीते जागते इनसान दिखने लगे जो रोते हंसते प्यार करते तकलीफ जेलते थे और उनमें ऐसे भी थे जो ग्यानी और समझदार थे जिनके दिमागों ने वो धांचा तैयार किया जिसने भारत की तहजीब को ठोस आधार दिया जो हजारों बरस काइम रहा बनारस के नजदीक सारनाथ में कौतम बुध को अपना पहला उपदेश देते हुए मानों अपने सामने देख रहा हूँ और उनके शब्द जैसे धाई हजार साल की दूरी से गूंच कर मुझ तक पहुँच रहे हैं भिक्वो जन्व दुख है मरण दुख है जरा दुख है रोग दुख है दुख देती या पुरिय की संगत दुख मनुच का आर्य सत्य है दुख की जड़ है इच्छा त्रिश्ना सुख की चाहत त्रिश्ना त्रिश्ना स्वर्ग कामना त्रिश्ना त्रिश्ना मरकर भी बाकी है त्रिश्ना त्रिश्ना ही पापों की माता त्रिश्ना मानव आर्य सत्य है कामत्रिप्ति भी मोक्ष नहीं है दे सुखाना मोक्ष नहीं है तृष्णा छोड़ो तृष्णा तोड़ो मोक्ष प्राप्ति की राह यही है यही सत्य निर्वान यही है अशोक स्तंभ पर खुदे शिला लेख जो अपनी शांदार जबान में मुझे एक ऐसे इनसान का हाल बताते हैं जो समराथ होते हुए भी किसी भी दूसरे शासक या राजा से महान था ये आदेश हमेशा तिश्या नक्षत्र में पढ़ना और सुनना चाहिए साल में तीन बार कोई चाहे तो दूसरे मौकों पर भी इसे सुन सकता है ये आदेश है देवन प्रिय राजा प्रिय दर्शी का नगरवासी कई अफसरों पर जैसे हारी बिमारी, बच्चों का जन्भ या विभा यात्रा आदी अरंभ पर कई शुब समारों का आयोजन करते हैं, ऐसे अफसरों पर महिलाएं खास तोर से आयोजन करती हैं, जो सारे निरर्थक और तुछ हैं दूसरी और धंबा से जुड़े सभी अनुष्ठान अच्छा परिनाम देते हैं, उसके अंतरगत आते हैं नौकर या दास के प्रती शिष्ठ वेवार, बढ़ों के प्रती श्रधा, दूसरे जीवों से वेवार करते समय स्वेंपन नियंत्रन, श्रम्नों और ब्राह्मनों के प्रती उद्दारता, ये और इसी प्रकार के दूसरे गुण ही धंबा के अनुष्ठान हैं धंबा के बारे में राज जाग्या, देवन प्रिया राजा, प्रिया दर्शी के कहने पर खुदवाई गई है राजा प्रिया दर्शी का आदेश है, हर अपसर पर नगरवासी को, व्यक्ती को, दूसरे संपरदायों का आदर करना चाहिए ऐसा करके वो अपने संपरदाय का प्रभाव बढ़ाएगा यदि कोई व्यक्ति इसके विफ्रीद करेगा तो वो दूसरे संपरदायों को नुकसान पहुंचाएगा और अपने संपरदाय का असर भी कम करेगा इसलिए सामन जस्ते की प्रशंसा की जाती है ताकि लोग एक दूसरे के सिधानतों को बहतर समझ पाएगा पतेहपूर सीकरी में अकबर बिना ताज और तख्त की परवा किये धर्म विद्वानों से बहस मुबाहिसे में जुटा है नई मालुमात की जुस्तजू में बेसबर मसले ऐहायात के बंधन से निजात पाने की राह खोज रहा है हमें एहसास है के मुख्तलिफ मजभों के रोहानी रास्ते जुटा है रस्म और रिवाच अलग हैं इंदू, मुसल्मान, पार्सी, यहुदी और इसाई सब के मुख्तलिफ तालिमे हैं लेकिन हर एक मजभ पर एमान रखने वाला सोचता यह है कि उसके मजभ की रवायते औरों से बहतर है इस ख्याल से वो दूसरों को भी अपने अकीदे पर लाना चाहता है अगर कोई इनकार कर दे तो उसे हिकारत से देखा जाता है और वो दुश्मन करार दिया जाता है इनी सब वज़ों से हमारे दिल में तरा-तरा के शकोशुभा उभरने लगे है इसलिए हम चाहते हैं कि मुकर्र दिनों पर तमाम फिर्कों और मजभों की दीने किताबे इहां लाए जाएं और अलग-अलग मजाहिब के आलिमों में बहस मुभाइसे हो ताके हम उन्हें सुन सके कि कामदाउं में को बिजारे हैं गता है जो कारता हैं जो बहाव बनिवारे दिन चल गयाए अधरियां प्यारा ना नीहारे हैं निहारे हिंदुस्तान एक बहुरंगी देश है ये तो सब जानते हैं एक जाहिर सी बात है जो हर एक देख सकता है फर्क उपरी ठाट बात और रहन सहन में भी दिखाई देते हैं आदत और सोचने के ढंग में भी मजभब बदलने से भी तबदीलियां आई हैं पर जो तर्ज जिन्दगी किसी खास इलाके की पहचान मानी जाती है उसमें फिर भी इतनी तबदीलियां नहीं आई सभ्यता की शुरुआत से हिंदुस्तान के मन में एकता का एहसास दरूर रहा है लेकिन ये एकता उपर से लादी गई कोई चीज नहीं जहां सब एक तरह सोचें एक सा रहन सहन अपनाएं वो किसी और किस्म की एकता रही है जहां विभिन सिध्धान्तों को एक सा आदर सम्मान मिलता रहा राचीन ये मध्यकालीन युगों में एक आधुनिक राष्टर का खयाल था ही नहीं और सामंती, सांस्कृतिक या जातिबद बंधन ज्यादा मतलब रखते थे फिर भी मुझे लगता है कि तारीख के किसी भी दौर में एक हिंदुस्तानी भारत की किसी भी हिस्से में जातर एक अपनापन जरूर महसूस करता होगा जबकि विदेश में वो अपने आपको अजनभी समझता होगा जबकि विदेश में जरूर में जबकि विदेश कर दो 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 जीत उतार चड़ाव लिये हुए कितनी अनोखी है ये परंपरा जो तारीख के पांच हजार साल से गुजर कर चली आ रही है हमलों और उथल पुथल के बावजूद ये परंपरा काइम रही और उसने अवाम में फैल कर उन्हें प्रभावित किया और फिर इतिहास का कारवाँ दुख भरे वर्चमान पर आकर रुक गया कहीं दूर से नारों का शोर एक गरच की तरह मुझ तक पहुँचा शुरू में पहचान नहीं पाया फिर एक जानी पहचानी सी पुकार लगी जो मेरे दिल से जवाब मांग रही थी जेल के बाहर ने जाने कौन हमारे इनकलाबी नारे दोरा रहा था शहर के मर्द औरतें या गाउं से आये किसान जो भी थे उन्हें सुनकर हम सब खुश हो गए और उनकी उस सलामी का दिल ही दिल जवाब ही दिया सदाधार प्रतिविम्ध्या मुतेमां कस्में देवा यह विशा विदेम वह था हिरन्य गर्वस्रिष्टी से पहले विध्यमां वही तो सारे भूत जात का स्वामी महां जो है अस्तित्वमान धर्ती आसमान दारण कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हमह विदेकर जिसके बल परते जो मैं है अम्बर प्रुध्वी हरी बरी सापित सिर, स्वर्ग और सूरज भी सिर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर कर्म में अपने अगनी दारण कर पैदा कर व्यापाधा जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्राण बन कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हविदेकर झाल झाल